नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूद इंडिया में, आज हम बात करेंगे रहस्माई दुनिया के बारे में, जिसके बारे में कोई ठोस, सुबूत या पता आज तक नहीं लगाया जा सुखा है, जिसमें नमबर वन है, ब्लोड फाल्स अंटार्क्टिका, जिया है दो में रहती है, और उसके बीच में हलका ये, जो आप देख रहे हैं पिक्चर में, ब्लोड की तरह, हलका हलका रिशा होता रहता है, इसके बारे में, आज तक कोई ठोस, सुबूत नहीं, पता चल पाया भाई, यानि वोगो कि आखिर ये कहां से निकलता है, नमबर डू, मैग अपनेटिक हील है, यहां पी आप कोई भी गाड़ी भी खड़ी करते हैं, तो अटोमेटिक हील की तरह, अपने आप वो खीचा चला जाता है, और इसका पता 1930 में चला है, तब से बाई ग्यानिक इसको पता लगाने में लगे हुए हैं, आज तक यह नहीं पता चल पाया कि याकिर ऐसा क्यूं होता है, नमबर थिरी, आइसलेंड, सर्टर से आइसलेंड यहां पे 1963 में ज्वाला मुखी फटा, और 1963 से लेके 1967 तक लगातार यहां ज्वाला मुखी फटते रहे, और उसके बाद यहां पी एक आइसलेंड का निर्माण हुआ, जिसके बारे में यह ठोस पता नहीं लगाना जा सका कि आइसलेंड का निर्माण हुआ कैसे, नमबर फोर, मुराकी पत्थर, न्यूजिलेंड में है, इस पत्थर का आकार सेप की तरह होता है, और इस पत्थर के आकार के बारे में, आज तक भाई ज्यानिकों ने यह पता नहीं लगा पाया, कि आखि सेप के सारे पत्थर हुए वहाँ पी और यह नहीं के छोटे छोटे पत्थर हैं बहुत बड़े बड़े पत्थर है यह नमबर फाइब नार्वी यहां लोगों का यह मानना है कि 20 अप्रिल से लेकर और 23 अगस्त के बीच नार्वे का सुर्य अस्त नहीं होता है यह क्यों नहीं होता है इसका पता आज तक नहीं लगाया जा सका और यह कंफर्म नहीं हुआ कि आखिर नार्वे का सुर्य अस्त क्यों नहीं होता है इन दिनों के बीच में दोस्तों यदि हमारे वीडियो अच्छा लग रहा हो या अच्छा नहीं भी लग रहा हो तो अपनी सुझाव अवस्य दें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें अपनी दोस्टों के साथ सेयर करें नमबर 6 तुर्की तुर्की का ये पमुकले जील है जहां पर पानी हमेशा गरम मिलता है minimum temperature 37 degree और maximum 100 degree तक पानी गरम रहता है यहांपे इस बारे में आज तक पता नहीं लगाया जासका कि आखिर यहां का पानी इधना गरम क्यों होता है नमबर 7 इंटर्नल फ्लेम फाल्स ये नियू यॉर्क में है आर्चेट पार्क यहां फ्लेम देख रहा है हमके पिक्चर में आग जल रहा है ये आग हमेशा जलता रहता है पानी उपर से है और अंदर ये आग जलता रहता है इसका पता बाईगयानिकों ने अभी तक नहीं लगा पाया यह अनुमान लगाया है भाई क्यानिकों ने कि बीसवी सदी की सुरुवात में कोई ब्यक्ति वहाँ जाके और आग लगा दिया था क्योंकि वहाँ मिथन गैस का रिशा होता रहता है और वो आग तब से वैसे की वैसे ही जल रही है वहाँ पी लास्ट नमबर एड खेशकते पत्थर डेथ वैली कैलिफॉर्निया में है यहां के बहुत बड़े बड़े पत्थर होते हैं और वो पत्थर इधर से उधर खेशकते रहते हैं इस पे भी बाई ग्यानिकों ने बहुत सोद किया 1972 से लेके 7 सालों तक बैग्यानिकों ने लगातार सोद किया एक पत्थर पे जो कि बहुत बड़ा था आइधिंक आप यदि सर्च करें नेट पे तो यह सारे डिटेल मिल जाएंगे जो मैं बताया हूँ आपको और वो पत्थर एक इंच भी नहीं खेशका उस 7 सालों में और 7 सालों के बाद लोग उस पे अनुसांदान करना छोड़ दिया उसके बाद कुछ दिन बाद गए तो वो पत्थर लगबग 100 मिटर आगे खेशका हूँ मिला था तो ये थे आज दुनिया की आठ रास आसा करता हूँ आपको हमारे वीडियो अच्छा लगाओगा हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें हमें सपोर्ट करें ताकि हम और भी अच्छे वीडियो बना सकें थैंक्यू दोस्तों जैहिन लव यू आल